नमस्ते, मैं Alka Thakur हूं और आप सभी का Alka Medical Classes में स्वागत है। तो आज हम क्या बात करने वाले हैं? आज हम बात करने वाले हैं जो कि आप हमेशा यूज करते हो और हमेशा परेशान रहते हैं। हम बात करने वाले हैं गैस की। गैस एक ऐसी समस्या है जिसके बारे में हम सोचते हैं लेकिन समझते नहीं हैं। हम इतने परेशान हैं। आजकल अगर आप देखोगे तो हर घर में आपको गैस की टैबलेट मिल जाएगी। स्पेशली अगर आप देखोगे तो गैस की टैबलेट जिस पर लिखा होता है proton pump inhibitors, वो आपको हर घर में मिलेगा। और हर घर में हमें ये भी देखने को मिलता है कि लोग सुबह सुबह या फिर सुबह और शाम स्पेशली गैस की दवा लेते हैं बिना डॉक्टर से पूछे हुए। अब आप ये बोलोगे कि डॉक्टर से पूछने की क्या आवश्यकता है? डॉक्टर से पूछने की आवश्यकता है क्योंकि गैस की टैबलेट हमेशा लेने के लिए नहीं बनी है। गैस की जो टैबलेट है वो आपको प्रिस्क्रिप्शन में दिया जाता है, लेकिन मार्केट में ऐसे भी अवेलेबल है। इसका मतलब ये तो नहीं है कि आप हमेशा यूज करोगे। जो गैस की प्रॉब्लम है ये आजकल सभी औरतों में पाई जा रही है, सभी जेंट्स में पाया जा रहा है। और स्पेशली अगर हम बात करें तो गंदी गंदी डकारें आना या स्पेशली डकार लगातार होना लोग हमेशा फील कर रहे हैं। लेकिन क्या इसके बारे में थोड़ा सा रुक करके बैठ करके सोचते हैं? बिल्कुल भी नहीं सोचते हैं। हमको क्या करना है, हमको पहले अपने बॉडी को समझना है। बॉडी में अगर कुछ भी प्रॉब्लम हो रहा है, फॉर एग्जाम्पल अगर आपको गैस बन रहा है तो गैस क्या है? गैस एक इंडिकेशन है कि हाँ भैया digestive system में कुछ भी ठीक ठाक अभी नहीं चल रहा है, कुछ तो एक्स्ट्रा हो रहा है। और हम सबको पता है जब गैस की समस्या होती है तो धीरे धीरे करके आपके पेट में जो एसिड की मात्रा है वो जब बढ़ेगी तो पेट का जो लेयर है, जो भी लेयर्स होते हैं वो फिर डैमेज होना शुरू हो जाता है और पेप्टिक अल्सर तक हो जाता है। ये मेडिकल टर्म है, लेकिन आपको ये मालूम होगा कि पेट में प्रॉब्लम तो होगा। बहुत से लोग एक्सरे करवाने जाते हैं। अगर आपको कोई भी बॉडी में दिक्कत है तो आपको स्टोन अभी आना बहुत ज्यादा कॉमन हो गया है। गैस जो है, जो गैस है जिसमें लिखा होता है कि बॉवेल गैस, बहुत एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा आपको देखने को मिलता है। एब्डोमिनल स्वेलिंग आपको देखने को मिलती है, स्किन में इंफेक्शन या फिर स्किन के अंदर यानी कि आपके ऑर्गन्स में इन्फ्लेमेशन देखने को मिलता है, मतलब आपके अंगों में सूजन भी आमतौर पर अब देखने को मिल रहे हैं। तो आपको क्या करना चाहिए? तो आपको सोच समझ करके कोई भी दवाई लेनी चाहिए, चाहे वो गैस का ही टैबलेट क्यों ना हो। अब बात कर लेते हैं कि जो मार्केट में गैस की टैबलेट है वो कितने टाइप्स की होती है। सबसे पहले अगर हम बात करें तो सबसे ज्यादा जो यूज होती है proton pump inhibitors, जिसमें आपको पेंटोप्राजोल वगैरह आते हैं, ठीक है, लेंसोप्राजोल आते हैं। तो ये सब जो है वो अचानक से वो बहुत ही फास्टली आपके पेट में जाकर के आपके पेट के एसिड को कम कर देते हैं। पेशेंट को या आपको अगर आप कुछ तला हुआ भुना हुआ जो भी खाते हैं या अपच की समस्या है, आपको अचानक से टैबलेट खाने के बाद बहुत अच्छा महसूस होगा, नो डाउट।
मेडिसिन है, एलोपैथी की मेडिसिन है, बहुत अच्छी है, नो डाउट, लेकिन क्या इसको हमेशा यूज करना है? अब कहा जाता ये है, अब एक गाइडलाइन ये है, डब्ल्यू एच ओ के हिसाब से भी गाइडलाइन ये है कि जो गैस की टैबलेट होती है, जो proton pump inhibitors होते हैं, जो कि फास्टली काम कर रहा है, वो आपको लॉन्ग टर्म तक इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। लेकिन हम क्या कर रहे हैं, हम बिल्कुल इसका उल्टा कर रहे हैं। लॉन्ग टर्म तक इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, या कभी भी हम अगर इस्तेमाल करते हैं तो एक से दो हफ्तों तक इस्तेमाल करना चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा आप बारह हफ्तों तक इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आपको बॉडी में कुछ अलग प्रॉब्लम है। अब अलग प्रॉब्लम कहने का क्या मतलब है और बारह हफ्ता कहने का क्या मतलब है? बारह हफ्ते का मतलब है लगभग तीन महीना, और अलग प्रॉब्लम का मतलब है किसी को अगर खाने की नली, जिसको हम इसोफेगस बोलते हैं, अगर उसमें सूजन हो जाता है, उसी को हम इसोफेजाइटिस भी बोलते हैं, ठीक है। अगर उसमें सूजन हो गया, यहाँ पे फेरिंग्स भी होता है, तो अगर उसमें सूजन हो गया, या फिर आपके पेट में अगर अल्सर हो गया जिसको हम पेप्टिक अल्सर बोलते हैं, या फिर आपके आंत में सूजन हो गया जिसकी वजह से खाना पच नहीं रहा है, और अगर हम पूरा ओवरऑल अगर हम देखें तो आपके digestive system में चाहे वो अपर वाला पार्ट हो चाहे वो लोअर वाला पार्ट हो, अगर उसमें दिक्कत है तो खाना पचने में आपको दिक्कत होगी। इस वजह से आपको लॉन्ग टर्म लॉन्ग टर्म के लिए ये जो गैस की टैबलेट है ये दी जाती है। लेकिन आप लोग क्या करते हो, बहुत सारी महिलाएं, बहुत सारे जो भी लोग हैं वो क्या करते हैं, मार्केट में जाते हैं क्योंकि दवाइयां अवेलेबल है और गवर्नमेंट को इस पर थोड़ा सा रोक लगाना चाहिए, क्योंकि इससे क्या होता है, लॉन्ग टर्म तक अगर आप इस्तेमाल करोगे तो आपके बॉडी के जो ऑर्गन्स है वो डैमेज होना शुरू हो जाते हैं। जब आप इस्तेमाल करते हो तो आप में से बहुत सारे लोग, कभी कोई एक साल से खा रहा है, कोई दो साल से खा रहा है, कोई तीन साल से खा रहा है, ये क्या चल रहा है? ये तो हो गई अज्ञानता वाली बात। अब हम समझते हैं कि अगर आप लॉन्ग टर्म तक खाओगे तो क्या-क्या हो सकता है। अगर आप लॉन्ग टर्म तक खाओगे तो आप बिलीव नहीं करोगे, आपके ब्रेन के जो न्यूरॉन्स है वो फिर स्लो काम करेंगे। मैं मतलब कहने का मतलब सिर्फ यही है कि याददाश्त कमजोर हो जाएगा, सर में दर्द रहेगा, साथ ही साथ आपको पेट में एसिड और ज्यादा बनेगा। और ज्यादा क्यों बनेगा? क्योंकि जब हम कोई भी एसिड जो कोई भी जो एसिड कम करने वाली दवा है, अगर हम उसको ज़्यादा लंबे समय तक खाते हैं तो एलोपैथी के मेडिसिन की साइड इफेक्ट्स होते हैं, जिसकी वजह से आपके पेट में जो एसिड है वो पहले से भी ज़्यादा उग्र हो जाएगा और ज़्यादा बनेगा। इसके लिए फिर आपको डॉक्टर प्रिस्क्राइब करेंगे H2 blockers, जिसकी वजह से ये थोड़े से जैसे डाइजीन का सिरप हो गया या फिर इनो हो गया, तो ये H2 blockers होते हैं और ये आपके पेट में आपके गैस को कम करने का काम करते हैं। लेकिन बहुत सारे लोग अब ये बोलेंगे कि मैं इनो जब लेता हूँ तो मेरा पेट सुनता ही नहीं है, मेरा गैस खत्म ही नहीं होता है, डाइजीन पीते पीते मैं थक गया, क्योंकि आपके पेट में एक्स्ट्रा गैस बन रही है और आपने उसकी हैबिट लगा ली है।
अगर आप लॉन्ग टर्म तक लेते हो तो आपकी किडनी डैमेज होती है, लॉन्ग टर्म तक अगर आप लेते हो तो आपके बोन्स फ्रैक्चर होते हैं। अब आप बोलोगे कि बोन फ्रैक्चर कैसे होता है? बोन आपकी हड्डियों की डेंसिटी कम हो जाती है, उसका घनत्व कम हो जाता है। डेंसिटी का हिंदी होता है घनत्व, आप देख सकते हो, गूगल कर सकते हो। तो उसकी जब डेंसिटी कम होगी, जब हड्डी जब पतली होती जाएगी, झड़ने लगेगी, तो आपके घुटनों में तो तकलीफ होगा ही ना। और बहुत सारे लोगों को आपने देखा है कि कम उम्र में ही घुटनों में दर्द रह रहा है, घुटनों से कट-कट की आवाजें आ रही है। तो ये सब क्या है? ये सब कहीं ना कहीं गैस के टैबलेट की ही साइड इफेक्ट्स हैं और आप समझते नहीं हो। लोग बोलते हैं कि मुझे कुछ याद नहीं रहता है। अब क्या है, अब ये आप गैस की जो टैबलेट ले रहे हो, आपने शायद सोचा भी नहीं होगा, उसकी वजह से आपकी याददाश्त, आपका जो ब्रेन है, आपका जो मेमोरी है, वो शार्प नहीं रह गया है, वो अब स्लो डाउन होने लगा है। इसी वजह से आप चीज़ों को भूलने लगे हो, आप इंपॉर्टेंट चीज़ें याद रख ही नहीं पाते हो। बॉडी में विटामिन बी और मैग्नीशियम की डिफिशियंसी हो जाती है। अब आपने अगर नोटिस किया होगा तो बहुत सारी महिलाएं जो है वो शादी ब्याह में अगर जाती हैं तो क्या होता है, सबसे पहले वो तेल वाला सामान खाती है या फिर पुरुष भी खाते हैं, लेकिन अक्सर मैंने महिलाओं को ज़्यादा नोटिस किया है। तो क्या होता है कि वो शादी में जाती हैं, बहुत सारा तेल मसाला वाला या फिर जो उनको मन होता है वो खाती हैं, फिर वो गैस की टैबलेट खाती हैं, उसके बाद फिर वो खाने चली जाती हैं। तो प्रॉब्लम होता है। और फिर मार्केट में आप देखोगे दुकान पे वो जाती है, बोलती भैया थोड़ा गैस की टैबलेट देना, और बिना कुछ सवाल किए हुए उनको वो टैबलेट मिल भी जाता है। तो इससे क्या होता है, इससे ये होता है कि जो भी महिलाएं हैं वो इसकी वैल्यू नहीं समझ पाते हैं कि ये जो मेडिसिन है वो लॉन्ग टर्म के लिए तो बना ही नहीं है। अब लॉन्ग टर्म में अगर आप खाओगे तो विटामिन बी ट्वेल्व और मैग्नीशियम जैसा कि मैंने बताया उसकी तो डिफिशियंसी होगी ही, साथ में क्या होगा, इन्फेक्शन का रिस्क बढ़ जाता है। अब आपके पेट में एसिड जितना होना चाहिए, अब क्या हो रहा है, वो सप्रेस हो रहा है, वो दब रहा है क्योंकि आपने दवाई ली है। तो एसिड अगर कम बनेगा तो स्टमक में इन्फेक्शन होने के चांस और रिस्क दोनों बढ़ जाते हैं। आपको याद रखना है कि ऐसा नहीं करना है। गांव में लोग, मैंने भी देखा है गांव में भोज होते हैं, ठीक है, तो दही चूड़ा और हमारे साइड में दही चूड़ा और मिठाइयाँ बहुत ज़्यादा, लगभग मेरे गांव में तो <laughs> सौ सौ मिठाइयाँ लोग एक आदमी बस खा लेते हैं। उसके बाद क्या होता है कि पेट आपका पूरा फुल हो गया, स्टमक पूरा फुल हो गया, पेट पूरा एकदम टाइट हो गया, अब वो लोग उठ भी नहीं पा रहे, उठाने के लिए भी दो आदमी की ज़रूरत होती है। तो क्या हो रहा है कि पेट में फिर एसिड का होना इम्पॉर्टेंट है। अगर आप फिर गैस की टैबलेट खाओगे या खाना फिर अपच होगा, आपको खाना नहीं पचेगा, तो लोग गैस की टैबलेट भी लेते हैं और हार्डली लेते हैं, हमेशा लेने की कोशिश करते हैं। ऐसा करना है क्या? ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। इससे क्या होगा, इससे वापस से आपके पेट में ज़्यादा एसिड बनने लगेगा।
तो इस बातों का, इन बातों का खास ख्याल रखना है कि जो गैस की टैबलेट होती है उसको आपको तीन महीने से ऊपर नहीं लेना है। जो तीन महीने तक भी लेते हैं, जिसकी सर्जरी हुई है या फिर जिसके पेट में अल्सर हो गया है या फिर जिसके आंतों में प्रॉब्लम है, वो लोग लेते हैं, ठीक है। आंतों में ड्यूडनल अल्सर हो गया है, मतलब आंत में दिक्कत है, ठीक है, तो वो लोग लेते हैं। digestive system में अगर कुछ प्रॉब्लम है या फिर डिजीज़ है तो प्रिस्क्राइब की जाती है। ये प्रिस्क्रिप्शन वाली दवा होनी चाहिए, ठीक है। अब होनी चाहिए, इसके लिए गवर्नमेंट को भी ध्यान देना चाहिए, समझ रहे हो आप बात, क्योंकि हम जो भारत के लोग हैं उनकी जो डाइट शैली है, उनका जो खान पान है, उनका जो लोकेशन, जो हमारा एरिया है, उसके हिसाब से अच्छा है। लेकिन कुछ कुछ मॉडिफिकेशंस ऐसे हो रहे हैं जिनकी वजह से हमें ही नुकसान हो रहा है, तो उन सब बातों का ध्यान तो देना होगा। तो मेरे हिसाब से हम सबको थोड़ा सा जागरूक रहने की ज़रूरत भी है और हम सबको एक दूसरे को बताना भी चाहिए कि क्या सही है क्या गलत है। हमेशा मेडिसिन नहीं लेना है, लाइफस्टाइल और डाइट को ठीक रखना है, तभी हम आगे बढ़ पाएंगे, तभी हम अपने सपनों के लिए काम कर पाएंगे और तभी आप स्वस्थ रह पाओगे। इसीलिए मैं हमेशा आपसे यही बोलती हूँ कि जब तक मेडिसिन की आवश्यकता हो तभी तक लीजिए, उसके बाद कोई आवश्यकता नहीं तो कोई बात नहीं है। आप अपने लाइफस्टाइल को मॉडिफाई कीजिए, लाइफस्टाइल में बदलाव कीजिए, खान पान में बदलाव कीजिए, आप स्वस्थ रहेंगे और बहुत ही तंदुरुस्त रहेंगे। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आज का जो टॉपिक है वो आपको समझ में आया होगा। बाकी क्लासेस डेली शाम चार बजे होते हैं और उम्मीद है कि आप उस चीज़ को अटेंड करोगे, क्लासेस को आप अटेंड करोगे। बाकी जो डाउट्स होते हैं वो Alka medical classes Telegram group है, आप उस पर पूछ सकते हो, कभी भी आप वहाँ पर टेक्स्ट कर सकते हो, वहाँ पे डिस्कशन ग्रुप है, ज्वाइन करके आप टेक्स्ट कीजिए। और बाकी भी सोशल मीडियाज़ है जहाँ पे आप फॉलो कर सकते हो या आपस में बातचीत भी कर सकते हो। आप स्टूडेंट्स का एक ग्रुप भी बना सकते हो अगर आप चाहोगे तो, लेकिन वैसे वहाँ पे बना हुआ है। आप व्हाट्सअप चैनल को ज्वाइन करके अपडेट्स लेने के लिए, क्योंकि क्लासेस आते हैं कभी नहीं आते हैं, तो अपडेट्स के लिए आप उसको ज्वाइन कर सकते हो ताकि आपको समय समय पे नोटिफिकेशंस मिलते रहें। तो मैं उम्मीद कर रही हूँ कि आप सब बहुत अच्छे से पढ़ाई करेंगे। अभी फेस्टिवल्स का समय चल रहा है और आज भाई दूज भी है, तो आप सभी को हैप्पी भाई दूज और अच्छे से रहिए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए और अपने सपनों के लिए काम कीजिए।